प्यारे बच्चों, चलिए आइए हम लोग आज class 12th के मैथ सब्जेक्ट को NCERT बुक से एक्सरसाइज 5.7 को क्लियर करते हैं। तो जैसा कि प्यारे बच्चों, एक्सरसाइज 5.7 में हम लोग class 12th के 13 तक के क्वेश्चन को देखे थे, तो आइए 14 नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 14 बोल रहे हैं प्यारे बच्चों, ए इंटू ई के power m x plus b into e के पावर एन एक्स, ठीक है। अब हमको क्या प्रूफ करना है कि डी स्क्वायर वाई बटा d x square minus m plus n into d y by d x plus m n y का वैल्यू कितना प्रूफ करना है, जीरो। प्यारे बच्चों, जो प्रूफ करना है जरा उन चीज़ों को देखिए तो पता चल रहा है कि इसमें d y by d x का भी यूज करना है, d square y d x square का भी यूज करना है। का मतलब ये हुआ कि आपको एक बार डिफ्रेंशिएशन करना है और फिर इसको दो बार डिफ्रेंशिएशन करना है। तो चलिए प्यारे बच्चों, आप सबसे पहले इसको सॉल्यूशन करते हैं। आप बारी बारी से क्या कीजिए कि पहले एक बार डिफ्रेंशिएशन कीजिए, फिर इसको दोबारा बार डिफ्रेंशिएशन कीजिए। तो चूंकि y का वैल्यू क्या लिखा हुआ है, तो a इंटू ई के power m x plus b into e के पावर एन एक्स, ठीक है। अब यहाँ पे लिखिएगा डी वाई बट्टा डी एक्स। तो प्यारे बच्चों, d y by d x करेंगे तो ए तो कांस्टेंट है, तो ए जो है बाहर निकल जाएगा, तो डी ई के पावर एम एक्स को किसके रिस्पेक्ट में करेंगे, तो ई के पावर जो है उसके रिस्पेक्ट में, तो डी के एम एक्स के रिस्पेक्ट में, और नीचे वाला ऊपर जाएगा तो डी एम एक्स बट्टा डी एक्स, ठीक है। फिर प्लस है तो प्लस करेंगे, इस बार बी कांस्टेंट है तो बी बाहर कर लेंगे, इंटू ई के पावर एन एक्स, तो डी ई के पावर एन एक्स। तो किसके रिस्पेक्ट में प्यारे बच्चों, क्योंकि जानते हैं ई के पावर जो एक्स होता है तो ई के पावर एक्स का डिफ्रेंशिएशन ई के पावर एक्स होता है कब, जब एक्स के रिस्पेक्ट में रहेगा तब ना। तो यहाँ ई के पावर एन एक्स है तो यहाँ लिख देंगे डी एन एक्स, और इंटू जब डी एन एक्स ऊपर जाएगा तो अब हो जाएगा डी एक्स के रिस्पेक्ट में। तो प्यारे बच्चों, जो हम लोग का एक बार डिफ्रेंशिएशन करने से बाद मिल रहा है, क्या क्या मिल रहा है, ये तो ऑलरेडी बाहर इंटू ई के पावर एम एक्स का ई के पावर एम एक्स इंटू जब एम जो है बाहर निकलेगा तो d x by d x बचेगा, यानी कि एम जो जब हम लोग बाहर निकाल लेंगे तो d x by d x का तो वैल्यू वन, तो उसको लिखे चाहे नहीं लिखे बात बराबर, फिर प्लस, फिर वैसा ही यहाँ पे बी इंटू ई के पावर एन एक्स को एन एक्स के, पता है ना ई के पावर एक्स का डिफ्रेंशिएशन ई के पावर एक्स होता है, तो ई के पावर एन एक्स है तो ई के पावर एन एक्स इंटू यहाँ पे एन एक्स है का डिफ्रेंशिएशन कितना होगा, तो एन एक्स का डिफ्रेंशिएशन देखिए एन कांस्टेंट है तो एन बाहर निकाल लिए और d x by d x का वैल्यू वन। तो कुल मिलाकर प्यारे बच्चों इसलिए हम लिख सकते हैं कि d y by d x का जो वैल्यू आया ए एम, देखिए ए भी कांस्टेंट है एम भी कांस्टेंट है, इंटू ई के power m x plus बी एन ई के पावर एन एक्स। ये आया हमको एक बार डिफ्रेंशिएशन करने के बाद। अब चूंकि हम लोगों को फिर से करना है डिफ्रेंशिएशन, तो चलिए हम लोग फिर से स्टार्ट करते हैं। अगेन, अगेन करेंगे, अगेन डी स्क्वायर वाई बट्टा डी एक्स स्क्वायर। तो इसको कैसे निकालेंगे, तो प्यारे बच्चों जो हम लोगों को एक बार डिफ्रेंशिएशन करके आया है उसी को ना दोबारा बार डिफ्रेंशिएशन करेंगे। तो किसका डिफ्रेंशिएशन, तो ए एम ई के पावर एम एक्स, तो डिफ्रेंशिएशन करेंगे ए एम ई के power m x plus b n e के पावर एन एक्स को किसके रिस्पेक्ट में, तो डी एक्स के रिस्पेक्ट में। प्यारे बच्चों डायरेक्ट हम करते हैं, क्या करते हैं कि ए एम को जैसे ही बाहर निकालेंगे तो ए एम होगा, देख पा रहे होंगे, फिर इनटू अब ई के पावर एम एक्स का डी ई के पावर एम एक्स को किसके रिस्पेक्ट में, एम एक्स को रिस्पेक्ट में, और फिर नीचे वाला ऊपर जाएगा तो एम एक्स बट्टा डी एक्स, फिर प्लस है तो प्लस करेंगे। इस बार बी भी कांस्टेंट है और एन भी कांस्टेंट है, तो बी एन को कहाँ निकालेंगे, बाहर, तो बी एन बाहर निकल गया। तो अब क्या बच रहा है, किसका डिफ्रेंशिएशन, ई के पावर एन एक्स का। तो ई के पावर एन एक्स का डिफ्रेंशिएशन किसके रिस्पेक्ट में करेंगे, एन एक्स के रिस्पेक्ट में, और नीचे वाला एन एक्स कहाँ जाएगा, ऊपर, तो यहाँ बच जाएगा डी एक्स। तो प्यारे बच्चों इस तरीके से कुछ क्वेश्चन मिल रहा है, आगे करेंगे तो ज़रा क्या होगा देखिएगा। यहाँ पे जब आगे करेंगे तो क्या बनेगा, ए के ए और फ्रेश नहीं दिख रहा है, हाँ, तो ए एम, तो ए एम हो जाएगा। अब ई के पावर एक्स का एक्स के रिस्पेक्ट में ई के पावर एक्स होता है, तो यहाँ बन जाएगा ई के power m x into m तो बाहर निकल जाएगा फिर से, तो d x by d x, यानी एक बार एम बाहर निकल जाएगा तो d x by d x बचेगा जिसका वैल्यू वन प्लस, फिर बी एन तो ऑलरेडी कांस्टेंट है, बाहर निकला हुआ है, ई के पावर एन एक्स का ई के पावर एन एक्स हो जाएगा, देख पा रहे होंगे, और इन टू एन जब यहाँ से बाहर निकलेगा तो फिर से d x by d x बचेगा। तो कुल मिलाकर जो हम लोगों को सेकेंड बार आया कितना आया, ए एम स्क्वायर, क्योंकि एम एम गुना हुआ, ई के power m x plus b n square e के पावर एन एक्स। प्यारे बच्चों ये हो जाएगा हम लोगों को डी स्क्वायर वाई बट्टा डी एक्स स्क्वायर का वैल्यू। तो कुल मिलाकर अभी हम देख पा रहे होंगे कि हम लोगों को जो आया वो दोनों डिफ्रेंशिएशन हो जाएगा। तो अब लिखेगा सिंस चूंकि d y by d x का वैल्यू कितना आया है, तो d y by d x का वैल्यू आया ए एम ई के power m x plus b n e के पावर एन एक्स, ठीक है, and D square y by d x square का वैल्यू क्या आया, ये तो दिख ही रहा है ऊपर, कितना आया, ऊपर आया ए एम स्क्वायर, सॉरी यहाँ से ए एम स्क्वायर ई के power m x plus b n square into e के पावर एन एक्स। तो ये हम लोग को डबल डिफ्रेंशिएशन आया, ये सिंगल डिफ्रेंशिएशन आया। तो प्यारे बच्चों अब क्या करना है हमको, हमको तो यहाँ सवाल दिख रहा है कि इतना बराबर इतना बराबर जीरो लाना है। तो अब आप एल एच एस से चलिए, तो जब आप एल एच एस से चलेंगे तो क्या लिखेंगे, यहाँ से फिर से फ्रॉम आप एल एच एस से चलिए, तो एल एच एस में क्या है उतारिए पहले एल एच एस में जो चीज़ है, तो एल एच एस में है प्यारे बच्चों कौन सा, तो डी स्क्वायर वाई बट्टा d x square minus m plus n into d y बट्टा d x plus m n into y बराबर, सॉरी बराबर तो लाना है ना, तो एल एच एस तो इतना है। अब करिए क्या आप डी स्क्वायर वाई बटा डी एक्स स्क्वायर का मान पुट कीजिए, तो हम लोग निकाल चुके हैं यहाँ पे, देख रहे होंगे यहाँ डी स्क्वायर वाई बटा डी एक्स स्क्वायर का मान, तो अब इसको हम लोग इसके जगह पे पुट करते हैं, तो डी स्क्वायर वाई बटा डी एक्स स्क्वायर का मान कितना है, ए एम स्क्वायर ई के power m x plus b n square e के पावर एन एक्स। तो ये हो गया किसके जगह पे पुट वैल्यू, ये हो गया डी स्क्वायर वाई बटा डी एक्स स्क्वायर के जगह पे। फिर माइनस तो माइनस देंगे, एम प्लस एन ब्रैकेट में है तो एम प्लस एन देंगे, फिर इंटू, फिर अब d y by d x का मान रखना है, तो d y by d x का मान कहाँ से रखेंगे, तो देखिए आया हुआ है d y by d x a m e के power x m x plus b n e के पावर एन एक्स। तो प्यारे बच्चों करेंगे क्या यहाँ पे कि इस d y by d x के जगह पे ए एम ई के power m x plus b n e के पावर एन एक्स रख देंगे, ठीक है, पूरा हो गया, ये हो गया इसके जगह पर। फिर है प्लस, तो फिर आप नीचे प्लस दीजिए, एम एन रखिए चूँकि एम एन है, फिर वाई का मान रखना है। तो प्यारे बच्चों हम सवाल दिखाते हैं, सवाल यहाँ है, सवाल में दिया हुआ है वाई का वैल्यू ए ई के power m x plus b e के पावर एन एक्स, ये सवाल में दिया हुआ था। तो आप सवाल से यहाँ पे वाई के जगह पे, इस वाई के जगह पे रख दीजिए ए ई के power m x plus b e के पावर एन एक्स, ठीक है। अब चलिए करिए क्या, इसको वैसे ही रखिए, ए एम स्क्वायर ई के power m x plus b n e के पावर एन एक्स, फिर माइनस। तो प्यारे बच्चों देख देख पा रहे होंगे कि एम को एक बार इससे भी गुना करना है, एक बार इससे भी गुना करना है, तो इस एम को जब इससे गुना कराएंगे तो क्या बनेगा, माइनस एम से गुना कर रहे हैं तो यहाँ बनेगा ए एम स्क्वायर ई के पावर एम एक्स, और इसी एम को फिर इससे भी गुना कराएंगे तो यह हो जाएगा minus plus minus b m n, देख पा रहे होंगे इस एम को इससे गुना कराएंगे तो बी एम एन ई के पावर एन एक्स, ठीक है। अब की बार एन को भी दोनों से गुना कराएंगे, इससे और इससे, तो यहाँ हो जाएगा माइनस प्लस माइनस और यहाँ माइनस प्लस माइनस, यानी कि यहाँ पे हो जाएगा माइनस, जब एन को इससे गुना कराएंगे तो ये हो जाएगा ए एम एन ई के पावर एम एक्स, ठीक है, ई के पावर एम एक्स, और इस माइनस प्लस माइनस तो फिर से देंगे माइनस, अब की बार एन को इससे गुना कराएंगे तो क्या बनेगा बी एन स्क्वायर ई के पावर एन एक्स, ठीक है। अब यहाँ आते हैं प्लस, तो यहाँ प्लस देंगे। अब एम एन को इस बार इसके साथ भी गुना कराएंगे, दोनों एम एन को, फिर इसके साथ गुना कराएंगे, तो यहाँ जब कराएंगे तो क्या बनेगा ए एम एन ई के पावर एम एक्स, इस एम एन को इससे साथ गुना कराएं, अब इसी एम एन को इसके साथ गुना कराइए तो क्या बनेगा बी एम एन ई के पावर एन एक्स, तो इसको नीचे लिख देते हैं बी एम एन ई के पावर एन एक्स। तो अच्छा से देखिए प्यारे बच्चों, जरा अच्छा से दिखाते हैं। तो ए एम स्क्वायर ई के पावर एम एक्स और ए एम स्क्वायर ई के पावर एक्स, ये और ये कैंसिल आउट हो गया। अब आप बी एन ई के पावर एन एक्स और सॉरी यहाँ पे बी एन स्क्वायर था, यहाँ पे छूट गया B N square, B N square E के पावर एन एक्स और यहाँ पे देखिए बी एन स्क्वायर ई के पावर एन एक्स, तो ये माइनस में ये प्लस में कैंसिल आउट हो गया। बी एम एन ई के पावर एन एक्स माइनस में, बी एम एन ई के पावर एक्स प्लस में, तो ये कैंसिल आउट हो गया। यानी अच्छा से देखेंगे प्यारे बच्चों तो सब कैंसिल आउट होके हो गया आर एच एस। तो इस तरीके से हम लोग प्रूव्ड कर सकते हैं। तो ये था प्यारे बच्चों क्वेश्चन नंबर चौदह। तो कुल मिलाकर अगर देखा जाए प्यारे बच्चों तो हम लोगों को सिंगल डिफ्रेंसिएशन और डबल डिफ्रेंसिएशन अगर अच्छा से करने आ गया तो कुछ नहीं करना है, जो प्रूफ करना है उसके जगह पे रख देंगे सबका मान और गुना भागा करेंगे, ऑलरेडी जीरो आना होगा तो आएगा, या फिर प्रूफ करेंगे तो जो आएगा। तो इस तरीके से हम लोग का चौदह नंबर डिस्कस हो गया। चलिए अब आइए अगले क्वेश्चन की तरफ देखते हैं। प्यारे बच्चों चलिए हम लोग फिर से अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर पंद्रह, एक्सरसाइज 5.7 का। तो एक्सरसाइज 5.7 का जो क्वेश्चन नंबर पंद्रह है ये बोला जा रहा है कि y का वैल्यू दिया हुआ है कितना, 500 ई के पावर सात एक्स प्लस छः सौ ई के पावर माइनस सात एक्स। अब हमको इसको प्रूफ करना है कि डबल डिफ्रेंसिएशन, देख पा रहे होंगे ना, डी स्क्वायर वाई बटा डी एक्स स्क्वायर के जगह पे कितना लाना है, उनचास वाई लाना है। तो प्यारे बच्चों इतना बराबर इतना प्रूफ करना है। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको तो डायरेक्ट तो डिफ्रेंसिएशन डबल बार नहीं हो सकता है, इसलिए इसको आप करिए एक बार डिफ्रेंसिएशन। तो आप लिखिएगा सॉल्यूशन में, चूँकि y का जो वैल्यू है वो 500 ई के पावर सात एक्स प्लस छः सौ ई के पावर माइनस सात एक्स दिया है, तो जब आप d y by d x निकालेंगे तो डायरेक्ट आप समझिए 500 तो कांस्टेंट है, 500 को आप बाहर निकाल लिए, फिर ई के पावर कितना सेवन एक्स। तो प्यारे बच्चों अब इसको किसके रिस्पेक्ट में करेंगे, तो जो ई के पावर में रहता है तो सेवन एक्स के रिस्पेक्ट में, और फिर सेवन एक्स को आप कर लेंगे एक्स के रिस्पेक्ट में। फिर प्लस है तो प्लस डालिए, अब की बार 600 कांस्टेंट है तो 600 को बाहर निकालिए। फिर ई के पावर माइनस सात एक्स, तो ई के पावर माइनस जो सात एक्स है उसको किसके रिस्पेक्ट में करेंगे, तो डी के डी माइनस सात एक्स के रिस्पेक्ट में, और डी माइनस सात एक्स को डी एक्स के रिस्पेक्ट में, नीचे वाला ऊपर चल गया है। चलिए तो अब क्या बन रहा है देखिए, 500 का तो 500 ठीक है, ई के पावर सात एक्स का सात एक्स के रिस्पेक्ट में वही हो जाएगा ई के पावर सात एक्स इंटू, अब जब सात कांस्टेंट है डिफ्रेंसिएशन में, जब बाहर निकलेगा तो सात तो बाहर निकल गया, अंदर में क्या बच गया D x by D x, उसका वैल्यू कितना हो गया वन, तो सात हो गया, प्लस छः सौ इंटू यहाँ क्या होगा, तो ई के पावर माइनस सात एक्स का माइनस सात एक्स के डिफ्रेंसिएशन करेंगे तो माइनस सात एक्स, लेकिन प्यारे बच्चों यहाँ माइनस सात जब बाहर निकलेगा तो ये तो माइनस सात बाहर निकल गया और इंटू में वन, तो कुल मिलाकर पहला बार जो डिफ्रेंसिएशन आया कितना आया पाँच सौ गुना, सॉरी इसको अच्छा से लिख सकते हैं, पाँच सौ को सात से गुना कर दीजिए, पैंतीस सौ गुने ई के पावर सात एक्स, ठीक है, और यहाँ प्लस माइनस माइनस सात छक बयालीस सौ हो गया, और ई के पावर माइनस सेवन एक्स। तो प्यारे बच्चों हम इसलिए बोल सकते हैं कि हम लोगों का जो d y by d x आया एक बार डिफ्रेंसिएशन वो कितना आया, तो पैंतीस सौ ई के पावर सात एक्स माइनस बयालीस सौ ई के पावर माइनस सात एक्स, ये आया एक बार डिफ्रेंसिएशन, दिख पा रहे हैं। अब को, अब हमको क्या करना है, डबल डिफ्रेंसिएशन, तो आप यहाँ पे लिखिएगा again, again d square y बट्टा डी एक्स स्क्वायर का वैल्यू कितना आया, तो जो एक बार डिफ्रेंसिएशन करके आया, एक बार कितना करके आया पैंतीस सौ ई के पावर सात एक्स माइनस बयालीस सौ ई के पावर सात एक्स, तो पैंतीस सौ ई के पावर सात एक्स माइनस बयालीस सौ ई के पावर माइनस सात एक्स, ये आया। अब इसको करना है हमको डिफ्रेंसिएशन, तो इसको डिफ्रेंसिएशन करने के लिए मन में ही कर लेंगे। सबसे पहले जो बाहर निकालना है पैंतीस सौ तो बाहर निकल जाएगा, तो किसका बचेगा ई के पावर सात एक्स को डी सात एक्स के रिस्पेक्ट में, और नीचे वाला सात एक्स ऊपर जाएगा तो बचेगा डी एक्स। फिर क्या है प्यारे बच्चों बीच में माइनस, तो माइनस देंगे। इस बार बयालीस सौ को बाहर निकालेंगे तो बयालीस सौ बाहर निकल गया, क्या बचेगा तो ई के पावर माइनस सात एक्स को किसके रिस्पेक्ट में, तो माइनस सात एक्स के रिस्पेक्ट में, और जब नीचे ऊपर गया नीचे वाला तो माइनस सात एक्स ऊपर नीचे डी एक्स। तो कुल मिलाकर अगर देखा जाए तो पैंतीस सौ का तो पैंतीस सौ इंटू ई के पावर सात एक्स का डिफ्रेंसिएशन कितना आया, ई के पावर सात एक्स और इंटू जैसा कि सात कांस्टेंट है बाहर निकालेंगे तो सात बचेगा और फिर d x by d x बचेगा तो उसका वैल्यू वन माइनस बयालीस सौ, फिर इंटू ई के पावर में माइनस सात एक्स, क्योंकि ई के पावर एक्स का तो एक्स के रिस्पेक्ट में ई के पावर एक्स होता है, फिर इंटू यहाँ बचेगा माइनस सात इसका। तो कुल मिलाकर अब क्या बच रहा है, तो पैंतीस सौ को सात से गुना कीजिए तो कितना बन रहा है, सात पच्चीस पैंतीस की पाँच, हाथ में तीन, सत्रह इक्कीस और तीन चौबीस, इतना बन रहा है, यानी कि चौबीस हज़ार पाँच सौ बन रहा है जब इसको सात से गुना करिएगा तो ई के पावर सात एक्स माइनस बयालीस सौ और ये माइनस माइनस कितना होता है प्यारे बच्चों, प्लस, ठीक है। तो यहाँ हो जाएगा कितना, सात दूना का चौदह, एक सच्चो अट्ठाईस और एक उनतीस सौ, उनतीस हज़ार चार सौ ई के पावर माइनस सात एक्स। तो प्यारे बच्चों अभी तक के हम लोग को आ गया, इसलिए डी स्क्वायर वाई बट्टा डी एक्स स्क्वायर का मान कितना आ गया, चौबीस हज़ार पाँच सौ ई के पावर सात एक्स प्लस प्लस कितना, तो उनतीस हज़ार चार सौ ई के पावर माइनस सात एक्स। लेकिन प्यारे बच्चों हम लोगों को जो डी स्क्वायर वाई बटा डी एक्स स्क्वायर प्रूफ करना था वो कितना प्रूफ करना था, तो उनचास वाई प्रूफ करना था, ये प्रूफ करना था, यानी कि हमको उनचास लाना है। तो प्यारे बच्चों उनचास लाने के लिए, प्रूफ करने के लिए आपको कुछ ना कुछ काम करना पड़ता है। तो अब इसके बाद आप क्या कीजिए, उनचास आप जो है कॉमन कर लीजिए, तो इससे भी उनचास और इससे भी उनचास आप कॉमन कीजिएगा तो अंदर में क्या बचेगा, ये बचेगा पाँच सौ, क्योंकि उनचास को पाँच सौ से गुना कीजिएगा तो ये आ जाएगा चौबीस हज़ार पाँच सौ, यानी कि उनचास कॉमन कर लीजिए तो यहाँ बचेगा पाँच सौ ई के पावर सात एक्स और प्लस यहाँ से जब आप उनचास कॉमन कीजिएगा तो यहाँ बचेगा छः सौ ई के पावर कितना, माइनस सात एक्स बचेगा। तो प्यारे बच्चों अब उनचास का उनचास लिखिए और यही वाला सवाल दिया है, इतना का मान सवाल में हमें दे दिया है वाई, वाई के बराबर इतना दिया है, तो इसी के जगह पे उनचास वाई प्रूव कर लेंगे। तो इस तरह से आर एच एस आ गया और प्रूव्ड हो गया। तो प्यारे बच्चों हम लोग इस तरीके से क्वेश्चन का प्रूफ करते हैं। तो सबसे पहले जो क्वेश्चन बोलता है उसी के अकॉर्डिंग, जैसे मान लिया ये क्वेश्चन बोल रहा है y का वैल्यू, अब हमें इतना बराबर इतना निकालना है तो आप डबल डिफ्रेंसिएशन कीजिए और उसको बराबर इतना प्रूफ कीजिए। मतलब जिस तरह का कंडीशन सिचुएशन बोलेगा हमें उसी तरह का काम करना होता है। तो आज हम लोग चौदह और पंद्रह दो सवाल को देखें, चौदह एंड पंद्रह, और बाकी का दो क्वेश्चन और बच रहा है सोलह एंड सत्रह। तो प्यारे छात्रों ये दोनों क्वेश्चन को हम लोग अगले दिन डिस्कस करते हैं। तो आज के क्लास को यहीं तक रहने दीजिए, धन्यवाद।